तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते बिना किसी देरी के इस वीडियो के अंदर बात कने वाले हैं टाटा पावर के बारे में जहां पर आज की दिन आपको इस शेर्स के अंदर 1.7 प्रतीशित की शांदर तीजी देखने को मिल रही है इसी तीजी के साथ में आज क ही company को लेकर एक शादनार update market में circulate होती है उसकी बाद में टाटा power के अंदर हमें देखते ही देखते काफी अच्छी buying आते विए देखने को मिल जाती है तो बात कर लेती है टाटा power के अंदर क्या important updates निकल कर आई है उसके बिले अगर आपने channel को अभी तक subscribe नहीं किया ते channel को subscribe करना मत बुलेगा ताकि हर एक important updates आपको इस channel से सबसे बिले मिलती रहे चलिए बात कर लेते सबसे बिली update के साथ में जहाँ पर टाटा power ने zoom car के साथ में collaboration किया है zoom car जिसको EV charging infrastructure की काफी ज़्यदा requirement होने वाली है इसके चलते टाटा power ने यहाँ पर इस company के साथ में partnership करी है यहाँ पर आप complete news देख सकते टाटा power electrical vehicle charging solutions limited a subsidiary of टाटा power group has entered into a significant partnership with zoom car a prominent car sharping platform aimed at facilitating witspard electric vehicles adoption and delivering a seamless and user friendly charging experience to EV users across the nation ultimately इस news के चलते टाटा power के अंदर आज की दिन हमें इतनी शांदर थीजी देखनी को मिल रही है टाटा power is a charge e-compasses a network of over 50,000 home charges more than 4,370 public and semi-public charging points along with 250 bus charging station situated across 350 cities तो काफी बड़ा project टाटा power को आज के दिन यह देखने को मिल रहा है और अगले 5 साल के लिए टाटा power बहुत ही शांदर परफॉर्म आपको करते विए देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर अगर आपने खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आपनी अटम 300 रुपे कर target लेकर चल सकते हैं पकले ते अनदर small cap company के बारे में जो कि FMCG सेक्टर से बिलॉंग करती है और company 30 अगस 2023 के दिन अपने board of directors की meeting conduct करने जा रही है जहाँ पर company stock split को लेकर announcement करने वाली है आप देख सकते हैं board of small cap stock operating in FMCG सेक्टर Revolgon Sugar Farm Limited is scheduled to meet on 30 अगस 2023 to consider and approve the proposal for subdivision stock split of equity shares तो यहाँ पर हमें stock split देखने को मिलने वाला है इस company की performance की बात करें तो पिछले 6 महिने में इस company ने और 40 प्रतीशत की return और पिछले 1 साल के अंदर 136 प्रतीशत की returns यहाँ पर अपने investors को बना कर दिये है बात करें Revolgon Sugar Farm Limited की तो company बहुत ही शांदर perform करते वे देखने को मिल रही है और साथ ही साथ company के market cap की बात करें तो एक micro small cap company देखने को मलती है जिसका market capitalization बहुत ही कम देखने को मिलता है तो यदि आपने यहाँ पर घरिदारी कर रखी है तो 30 अगस की तारीक को आप अपने पास में note down करके रख सकते हैं रख सकते ही